नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है पर्मो ठाकूर और आप देख रहे हैं Smart Product Cafe YouTube चैनल दोस्तो सीलिंग फैन एक ऐसा अप्लाइंस होता है जो हर गर्में यूज के जाता है और गर्मियों के मौसम में इन सीलिंग फैन को 16-18 घंटे कॉंटिनेंस यूज के जाता है लेकिन दोस्तो जो चीज जितनी कॉमन होती है उसको सलेट करना उत्रा ही मुश्किल होता है क्योंकि मार्किट में आपको सीलिंग फैन के इतने सारे ब्रांट के इतने सारे मॉडल मिल जाते हैं कि उनको देखकर काफी confusion हो जाता है कि कौन सा ceiling fan आपकी requirement के साब से best होगा आपके इसी confusion को दूर करने के लिए आज इस वीडियो में मैं आपको 1500 से 35,000 उपे के budget में top 5 ceiling fan in India 2022 के price, air delivery, motor speed, power requirement और warranty के बारे में detail ने बताऊँगा साथी साथ ceiling fan लेने से पहले किन-किन important points का ध्यान रखना चाहिए उसके बारे में बताऊँगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप अपने लिए एक best ceiling fan सेलेक्ट कर सके लेकिन यदि चनल पर नए हैं और मुझको पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज से चनल को सब्स्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों गर्मयों के मौसम में ceiling fan को हम 16-18 घंटे continuous यूज़ करते हैं इसलिए ceiling fan लेने से पहले आपको उसकी इसमें सबस्राइब का मतलब होता है कि फैन से आपको कितनी हवा मिलती है इसको ना पा जाता है CMM में यानि cubic meter per minute ये जितने ज़्यादा होगी उतना ही फैन आपको ज़्यादा हवा देगा speed गोना पर जाता है rpm में यानि rotation per minute ये जितने ज़्यादा होगी उतना ही फैन आपको तेज हवा देगा यानि ceiling fan लेने से पहले आपको उसकी air delivery और speed को जरूर चेक करना है ताकि आपको अच्छी performance मिले तीसरे component point होता है power consumption दोस्तों क्योंकि फैन काफी ज़्यादा यूश की जाते हैं इसलिए उनका power consumption कम से कम होना चाहिए ताकि आपका running expense कम आए नौर्मली ceiling fan का power congestion 60-80 watt के असपास होता है चौथा component point होता है fan का size दोस्तों यदि आपका room 10 by 12 feet के size का है तो आपके लिए 1200 mm का ceiling fan सही रहेगा वहीं यदि आपका room इससे बड़ा है तो आपके लिए 1400 mm size का ceiling fan सही रहेगा fan के अंदर double wall bearing लगे होने चाहिए दोस्तों इसकी विए से fan का alignment सही बना रहता है और fan सालो साल चलता रहता है तो आपको इन 5 points का ध्यान रखना है और अब बात करते हैं अपने main topic top 5 best ceiling fan in India 2022 की तो इस दिश में 5 नंबर के आता है Orient Electric की तरफ से 1200 mm ceiling fan model number आप screen पे देख सकते हैं इसका price है 1500 के आसपास दोस्तों एक बात का धिहान रखेगा कि इन सभी ceiling fan के price change होते रहते हैं तो exact price के लिए आप link पर जाकर जूरू check कीजेगा हो सकता कोई sale यह offer चल रहा हो और यह ceiling fan आपको कम price में मिल जाए इन सभी ceiling fan के link मैं इन वीडियो के disc fan में दे दिये हैं दोस्तों इस ceiling fan में आपको air delivery मिल जाती है 200 meter cube per minute की और motor speed मिल जाती है 400 rpm की यानि इस fan के अंदर आपको air delivery और speed दोनों ही काफी अच्छे मिल जाते हैं इस fan का power consumption है 78 watt का यानि यदि आप इस fan को 10 घंटे daily use करते हैं तो इसके महीने का खर्च इस fan में आपको 2 year की warranty मिल जाती है दोस्तों ये एक high speed ceiling fan है जिसके अंदर आपको 1200 mm ribbed blade मिल जाते हैं जो आपको अच्छी हवा प्रोड़ कराते हैं इसके अंदर double ball bearing के साथ copper motor लगी है जिसकी वियर से इस fan की durability बढ़ जाती है और ये fan लंबे समय तक आपको अच्छी performance देता रहेगा तो दोस्तों ये आपको budget 1500 रुपे के आसपास है तो orange electric का ये ceiling fan एक best option है आप इसको ले सकते हैं इस list में चौते नमर पर आता है luminous की तरब से doom 1200 mm ceiling fan इसका price है 1950 के आसपास इसके अंदर आपको 8 delivery मिल जाती है 220 meter cube per minute की और motor speed मिल जाती है 380 rpm की इसका power कंजा तोन है 70 watt क luminous के ceiling fan में आपको 2 year की warranty मिल जाती है दोस्तों luminous के ceiling fan की सबसे बड़ी खास बात है इसका power consumption इसका power consumption है 70 watt का और यदि आप इस fan को 10 घंटे daily उसकरते हैं तो इसका महिने का खर्चा मातर 147 रुपे के आसपास आएगा इस fan के अंदर high speed copper motor लगी है जो आपको powerful airflow provide कराती है साथी साथी इस fan के अंदर आपको non metallic high gloss paint मिल जाता है जो इसके look को enhance करता है तो दोस्तों यदि आपका budget 2000 के आसपास है और आप एक premium look और stylish design के साथ एक ceiling fan लेना चाहते हैं तो luminous का ये ceiling fan एक अच्छा option है आप इसको ले सकते हैं बेस ceiling fan की list में तीसे नंबर पे आता है क्रॉम्टन की तरफ से औरा 1200 mm ceiling fan इसका price है 2600 के आसपास दोस्तों क्रॉम्टन के ceiling fan में आपको 230 meter cube per minute की air delivery मिल जाती है यानि अभी तक मैंने आपको जो भी fan बता हैं उन में सबसे ज़्यादा इसी के अंदर air delivery मिलती है यानि आपको APRPM की जिसकी वैसे ये fan आपको काफी तेज हो देगा इस fan का power consumption है 74 watt का यानि यदि आप इस fan को 10 घंटे daily use करते हैं तो इसका महीने का खर्चा 155 रुपे के आसपास आएगा इस fan में आपको 2 year की warranty मिल जाती है दोस्तों क्रॉम्टन की इस fan में आपको double wall bearing के साथ copper motor मिल जाती साथी साथ anti-rust aluminum blade, low noise, wider blade और low power consumption इस fan के कुछ key feature है तो दोस्तों दिया आपका budget 5,000 रुपे के आसपास है तो क्रॉम्टन की तरफ से ये एक अच्छा option है आप इसको ले सकते हैं इस लिश्ट में दूसरे नमबर पर आता है वीगाट की तरफ से 1200 mm decorating ceiling fan मौटर नमबर आप इसक positive design देखनों को मिल जाता है जो इस fan को एक premium look प्रोड़ कराता है और आपके घर की ceiling के aesthetic look को enhance करता है इस fan के अंदर आपको 240 bitrq per minute की air delivery और 400 rpm की motor speed मिल जाती है जो की इस list में highest है यानि ये fan आपको highest performance प्रोड़ कराएगा इस fan का power consumption है 75 watt का और यदिया यदि आप इस fan को 10 घंट copper motor और aluminium alloy blade मिल जाते हैं जिसकी वैसे आपको इस fan में strong build quality मिलती है और ये fan सालो साल चलेगा इस fan के अंदर आपको 3 year की warranty मिल जाती है जो की other brands में नहीं मिलती साती साथ aluminium blade, anti-dash technology और attractive and vibrant colors option इस fan के कुछ key features है तो दोस्तों यदि आपका budget 3000 रुपे के आसपास है तो वीगाट की तरफ से ये ceiling fan एक best option है आप इसको ले सकते हैं दोस्तों किसी भी ceiling fan को लेके आपको को confusion हो था आप comment में comment से पूछ सकते हैं अब बात करते हैं नमबर 1 की लेकिन वहाँ जाने से पहले यदि ये वीडियो आपको informative होगी तो please इस वीडियो को like कर दे और चैनल को subscribe ज़रू करना एसी interesting वीडियो देखने के लिए top 5 ceiling fan in India 2022 की list में नमबर 1 पर आता है हैवल्स की तरफ से 1200 mm decorative ceiling fan model number आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसका price है 3500 के आसपास इस ceiling fan में आपको air delivery मिल जाती है 230 meter की permanent की और motor speed मिल जाती है 390 rpm की याने इस fan से भी आपको काफी अच्छी हवा मिलेगी इस ceiling fan का power consumption 74 watt का और इदिया पिस ceiling fan को 10 घंटे daily उज़ करते हैं तो आपका महिने का खर्चा 125 रुपे के आसपास आएगा इस fan में आपको 2 year की warranty मिल जाती है हेवाल सके ceiling fan में आपको double ball bearing के साथ high performance copper motor मिल जाती है जिसकी वैसे आपको इस fan में लंबे समय तक अच्छी performance मिलेगी दोस्तो इस बजट में performance के साथ साथ looks of design भी matter करता है इसलिए इस fan में आपको unique in-mold design pattern और dust resistance paint मिल जाता है जो इसके look को enhance करता है और इसमें धूल भी कम चपकती है इस fan के अंदर आपको wider tip blade मिल जाते हैं जो air को room में 4 तरफ सर्कुलेट करते हैं साथी साथ high performance at low voltage, premium and stylish design और strong build quality इस fan के कुछ key features है तो दोस्तो यदि आपका budget 3,000 रुपे के आसपास है तो हैवल्स की तरफ से ये ceiling fan एक best option है आप इसको ले सकते हैं तो दोस्तो ये थी detail top 5 best ceiling fan in India 2022 under 1500 to 3500 अब आप अपने budget और requirement के हिसाब से इन में से best ceiling fan select कर सकते हैं यदि अभी भी कोई confusion होता आप comment बिलिक कमेंट से पूछ सकते हैं और आपको इस list में कौन समयन best लगा हमें comment बिलिक का जोलू बताएगा तो दोस्तो आज की वीडियो मस इतना ही मिलते हैं अगले interesting वीडियो में जब तक के लिए खुछ रहें स्वास्त रहें नमस्कार